नमस्ते, बातचीत के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप सबका स्वागत। जैसा आप देख पा रहे हैं, Akhil Swami सर हमारे साथ मौजूद हैं। अब सर बहुत स्वागत है। सर, एक तरफ हरियाणा के इलेक्शंस के चुनाव परिणाम आ गए हैं, उनको लेकर के तमाम तरीके की गड़बड़ियों का आरोप और बहुत सारे सवाल उठाए जा रहे हैं। इस बीच में कांग्रेस पार्टी के संगठन को लेकर के भी सवाल उठ रहा है। हालाँकि कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती कि उनके संगठन को लेकर के बात हो, इस तरीके की सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाएँ कांग्रेस पार्टी के नेताओं की तरफ से आ रही हैं। बहरहाल अब इलेक्शंस महाराष्ट्र में होने हैं, झारखंड में होने हैं, बिहार में होने हैं, कई सारी महत्वपूर्ण घटनाएँ हुई हैं जिन पर हम बात करना चाहते हैं, आपसे डिटेल में समझना चाहते हैं कि क्या कुछ चल रहा है। शुरुआत सर इस चुनाव में हार के परिणाम जो हैं, जो परिणाम जो आए उसी से कर लेते हैं संक्षेप में। ईवीएम को लेकर के सर एक तरफ सवाल उठ रहा है, वो सवाल कितना वाजिब है, और साथ ही साथ कांग्रेस संगठन को लेकर के जो सवाल उठ रहा है वो कितना वाजिब है। पहले संक्षेप में इसको समझ लें, फिर हम आगे चलेंगे।
देखिए राम प्रकाश जी, दोनों चीजों को दोष नहीं दिया जा सकता। या तो ऑर्गेनाइजेशनल वीकनेस थी कांग्रेस की, उसकी रणनीतिक भूल थी, इसलिए वजह से कांग्रेस हारी, एक तो ये हो सकता है। और दूसरा ये हो सकता है कि एक वेव कांग्रेस के फेवर में होने के बावजूद, जिसको सारे के सारे पत्रकार, सारे के सारे सेफोलॉजिस्ट, सारे सारे एग्जिट पोल वाले देख रहे थे कि कांग्रेस की 70 सीटें 90 में से आ रही हैं, सबसे बड़े हिंदुस्तान के साइंटिफिक सेफोलॉजिस्ट कह रहे थे कांग्रेस जीत रही है, और उसके बाद दो घंटे के लिए काउंटिंग को कम किया गया, रोका गया और उसके बाद बीजेपी जीत गई। भाई या तो ऑर्गेनाइजेशनल वीकनेस है या बेईमानी है, दोनों चीज नहीं हो सकती। भाई बेईमानी हो गई तो फिर उसके बाद ऑर्गेनाइजेशनल वीकनेस की बात क्यों करते हो? और अगर ऑर्गेनाइजेशनल वीकनेस के वजह से कांग्रेस हारी तो पोलिंग और काउंटिंग के पहले ये सारे सेफोलॉजिस्ट कहाँ थे, ये बड़े-बड़े पत्रकार कहाँ थे, उसके पहले क्यों कह रहे थे कि कांग्रेस जीत रही है? भाई एग्जिट पोल का मतलब होता है कि वोट डालने के बाद आदमी बता रहा है उसने किसको वोट दिया। आपके पास साइंटिफिक मेथोडोलॉजी है, आपने सैंपलिंग की है, आपने अलग सामाजिक वर्ग के लोगों को लिया है, और उसके बाद आप बता रहे हैं कांग्रेस जीत रही है, और उसके बाद कह रहे हैं बीजेपी जीत गई, फिर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर की वीकनेस निकालनी शुरू कर दी आपने। तो either of the two is true. भाई मेरा, मेरे को एक चीज मानना है, बिल्कुल स्पष्ट मानना है, अगर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में 1000 ईवीएम्स होती हैं, 1000 में बेईमानी करने की कोई आवश्यकता नहीं है इलेक्शन जीतने के लिए। ये सबको पता है, कांग्रेस वालों को भी पता है, बीजेपी वालों को भी पता है, कौन सी ऐसी 250 सीटें हैं जहाँ कांग्रेस लीड लेने वाली है, कौन सी ऐसी 250 सीटें हैं जहाँ बीजेपी लीड लेने वाली है। जहाँ बीजेपी लीड लेने वाली है वहाँ पे कुछ करने की जरूरत नहीं है। जिन सीटों पे कांग्रेस के अपने जो वोट बैंक है, मान लीजिए जाट वोट बैंक है या मुसलमान वोट बैंक है, मान लीजिए हरियाणा के परिप्रेक्ष्य में बोल रहा हूं, अगर उसके अंदर जहाँ 80% वोट मिलने थे कांग्रेस को, 20% थे बीजेपी को, वहाँ अगर ईवीएम रिप्लेस कर दी गई और 80% बीजेपी को मिल गए, 20% कांग्रेस को मिल गए, और जहाँ बीजेपी को 80% ऑटोमेटिकली मिल रहे थे वहाँ हेरफेर करने की आवश्यकता नहीं पड़ी, तो बीजेपी जीत गई।
भाई, जहाँ मुसलमानों के वोट ज़्यादा हैं, जाटों के वोट ज़्यादा हैं, वहाँ पे ईवीएम में गड़बड़ी कर दीजिए। बाकी जगह अच्छा एक और चीज़ राम प्रकाश जी बताइए। भाई, पूरे दिन आप कभी वोट देने गए होंगे, मेरे ख्याल से गए होंगे, मैं तो जा, गया था अभी भी पाँच जून को। जब आप वोट देने जाते हैं, एक आदमी को वोट देने में कितने मिनट का टाइम लगता है, कितने सेकंड्स का टाइम लगता है? कम से कम कम से कम 45 सेकंड से एक मिनट का टाइम लगता है। आप अंदर घुसते हैं, अपना I card दिखाते हैं, पर्ची दिखाते हैं, वो उसको चेक करता है, रजिस्टर में एंट्री करता है, आपसे दस्तखत कराता है, आप आगे बढ़ते हैं, वो मशीन में आपके उंगली पे निशान लगाता है, दूसरा वोटर जब निकल जाता है तो आपको आगे बढ़ने दिया जाता है, फिर 10 सेकंड तक आप बटन दबाते हैं, फिर पी की आवाज़ आती है, फिर आप बाहर निकलते हैं, फिर दूसरे आदमी को मौका मिलता है। एक मिनट में एक आदमी वोट देता है औसतन, तो एक घंटे, लास्ट एक घंटे में साठ आदमी से ज़्यादा एक पोलिंग बूथ पे वोट कैसे लोग दे सकते हैं? चलिए साठ नहीं सौ दे सकते हैं मान लीजिए, ढाई ढाई सौ लोगों ने वोट दिया है। तो इसका मतलब यह है कि आगे फिर उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर हो गया साहब, वेणुगोपाल साहब ने ये कर दिया, राहुल गांधी ने वो कर दिया, फलाने ने ये कर दिया, ढिकाने ने ये कर दिया, ये सब बेकार की बातें हैं। अगर बेईमानी हुई है तो इन सब पे डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं है। फिर तो ये सोचने की आवश्यकता है कि अगर हमारे देश के लोकतंत्र को हाईजैक कर लिया गया है तो क्या हम तानाशाही में जिएँगे या लोकतंत्र में वापस आने की कोई संभावना है?
जी। नहीं, ये चीज़ बताएँ सर, ये सवाल ठीक है अपनी जगह जायज़ है। मान लीजिए ईवीएम में गड़बड़ी का जो आरोप लग रहा है, दिख भी रहा है कि भाई निन्यानवे फ़ीसदी ईवीएम चार्ज नहीं हो सकती है, यूज़ होने के बाद, दिन भर वोट पड़ने के बाद निन्यानवे फ़ीसदी उसमें चार्जिंग पेंडिंग नहीं रह सकती, अगर वो नई ईवीएम भी है तो भी। इतना आज की तारीख में तकनीकी युग में हर आदमी को पता है। लेकिन एक चीज बताएँ, ऐसे बहुत सारे सीट हैं जहाँ पर ये साफ तौर पे आंकड़ा दिख रहा है कि जहाँ पर कांग्रेस जो है वो कम मार्जिन से हारी है, या कम से कम 16 से 18 सीटें ऐसी रिपोर्ट हो रही हैं जिसमें बागियों ने इनका खेल बिगाड़ा है। तो ये सारी चीजें तो संगठन से ही ठीक हो सकती थी ना सर। जैसे भाई बल्लभगढ़ की सीट पे उदाहरण लीजिए, बार बार ये कहा जा रहा है कि किसी फलाने नेता के रेफरेंस पर वहाँ जो पहले से मजबूती से जो जमीन पर काम करने वाला कांग्रेस नेता था उसका टिकट काट करके दूसरे को टिकट दे दिया गया। हुआ ये जिसको टिकट दिया गया वो, वो चौथे नंबर पे पहुँच गया। तो क्या ये कमियाँ संगठन की नहीं गिनी जाएँगी? केवल ईवीएम मशीन के सहारे ही हम बैठे रहें, अपनी कमियाँ ईवीएम मशीन के सहारे ढक लें, ये भी तो ठीक नहीं है ना।
चलिए, ये इतनी वाहियात बात है, इतनी मूर्खतापूर्ण बात है, क्योंकि मैं तिगांव क्षेत्र में रहता हूँ और बल्लभगढ़ हमारी बगल की सीट है। अब आप चलिए खुद ही निर्णय लीजिए, अपने विवेक से निर्णय लीजिए।
हाँ। हाँ।
वल्लभ के अंदर के अंदर शारदा राठौर पहले विधायक थी, जिसके बारे में जो संदर्भ लिया गया, जिस महोदय ने लिया, वो शारदा राठौर का लिया। शारदा राठौर एक बार विधायक बनी थी, कांग्रेस ने उनको पुरस्कृत किया था, उनको संसदीय सचिव बनाया था, पूरा मान सम्मान दिया था। उसके बाद जब पिछले इलेक्शन में वो चुनाव हार गई तो वो बीजेपी में चली गई थी
हम्म।
और बीजेपी में रही काफी लंबे समय तक। जब बीजेपी में उनको लगा कि उनको टिकट नहीं मिलने वाला है तो वो कांग्रेस में आ गई।
कि टिकट के चक्कर में। जब उन्हें टिकट नहीं मिला तो उन्होंने विद्रोह कर दिया, इंडिपेंडेंट लड़ गई। चलिए, एक तो विषय हुआ ये ये उनके बारे में है जिसके बारे में कहा जा रहा है she had a very winning chance ये शारदा राठौर की हिस्ट्री है। अच्छा जिस लड़की को वो सीट दी गई, उसके पिताजी कांग्रेस के टिकट में आज से तीस साल पहले विधायक थे कांग्रेस के। पूरा परिवार कांग्रेसी है, यंग लड़की है, एक आर्मी ऑफिसर की वाइफ है और बड़ी चरित्रवान ब्राह्मण लड़की है और उस परिवार की बड़ी इज़्ज़त है अपने एरिया के अंदर। उस लड़की को जो यूथ कांग्रेस और एनएसयूआई में काम करती है, निष्ठा से काम करती है, तो अगर कांग्रेस ये रणनीति बदलती है कि ऐसे लोग जो कांग्रेस के प्रति निष्ठावान नहीं है, शारदा राठौर जैसे लोग जो जीत सकते हैं, लेकिन ऐसे लोगों का जिनका कोई लॉयल्टी नहीं है, कल ये जीत जाएँगे, बीजेपी में चले जाएँगे मंत्री बनने के लिए, अगर इवनली फाइट हुई तो। अरे ऐसे लोगों को किनारे लगा के जो डिसलॉयल लोग हैं, उसके बाद अगर एक ऐसी लड़की को जिसका भविष्य 40 साल का है और जिसका परिवार कांग्रेसी है, चौथे नंबर पे आए या छठे नंबर पे आए, मैं कह रहा हूँ कि हार जाएँ आप, लेकिन लॉयल लोगों को दें जो कांग्रेस को किसी हाल पे न छोड़ें। उसका पिता विधायक था, पैसे थे नहीं उसके पास, रिसोर्सेज
तो सर ये बात ये बात अशोक तंवर पे लागू नहीं होती है?
क्या?
ये बात अशोक तंवर पे लागू नहीं होती है?
तो अशोक तंवर को, अशोक तंवर ने, अशोक तंवर को कौन सा कौन सा कांग्रेस ने टिकट दे दिया इस समय?
नहीं, टिकट नहीं, टिकट नहीं दिया उसके पहले तो चुनाव में वो भी आखिर टिकट वाले दावेदार थे, कांग्रेस में रहे हैं।
अरे यार वो एक स्ट्रेटेजिक मूव था कि एक दलित नेता था जो एक घंटे पहले तक भारतीय जनता पार्टी की कन्वेसिंग, फिर ये एक स्ट्रेटेजिक मूव था तो आप कहेंगे कि नहीं ये तो गलती। अरे स्ट्रेटेजिक मूव ये था कि भारतीय जनता पार्टी जहाँ के शैलजा के व्यवहार की वजह से दलितों को एक मैसेज दे रही थी कि दलित एंटी दलित है कांग्रेस, अशोक तंवर को अब ये मैसेज तो गया कि एक अशोक तंवर बड़ा नेता जिसको शैलजा ने एक लाख वोट से हराया था, जो कांग्रेसी था फिर बीजेपी में, लेकिन उसको सीट तो नहीं दी ना। केवल एक स्ट्रेटेजिक मूव था मैसेज देने के लिए मासेस को कि दलित हमारे साथ हैं और लोग बीजेपी छोड़ के हमारे पास आ रहे हैं, टिकट नहीं दिया ना। अच्छा मेरी सीट की बात कीजिए, चलिए मेरी सीट की बात कीजिए तिगांव की। ललित नागर हाँ। एक हमारे कांग्रेस के विधायक थे, तीन बार उनको टिकट मिला है, तीन बार, तीन बार विधायक का सीट लड़े हैं वो, दो बार हारे हैं, एक बार जीते हैं।
हाँ।
ठीक है, बहुत अच्छे हैं, बड़े अच्छे कांग्रेसी हैं, निष्ठावान कांग्रेसी हैं, बड़े मेहनती कांग्रेसी हैं। पिछले पंद्रह साल से कांग्रेस के लिए मेरे क्षेत्र और मेरे से भी उनके अच्छे संबंध हैं। चलिए, पिछले पार्लियामेंट इलेक्शन में उन्होंने किशन पाल गुर्जर जी की जो बीजेपी के टिकट पे लड़ रहे थे उनका साथ दिया था और महेंद्र प्रताप जो कांग्रेस के टिकट पे एमपी का टिकट सीट लड़ रहे थे उनका विरोध किया था, क्योंकि उनकी कुछ अपनी प्रोफेशनल डीलिंग्स है। अब ये हाईकमान को पता था कि जो कांग्रेस का जिसको टिकट देना चाहिए था वो बीजेपी वालों से मिला हुआ है, तो वहाँ भी उन्होंने एक नए लड़के को जो एनएसयूआई और यूथ कांग्रेस में काम करता है, रोहित नागर, ठीक है वो तीसरे नंबर पे आया, लेकिन कम से कम निष्ठावान, उसके पिता यशपाल नागर जो हैं वो भी निष्ठावान कांग्रेसी चालीस साल से हैं। अब आप देखिए, मुश्किल यह है कि जो लोग ने अपनी डिसलॉयल्टी दिखाई है कांग्रेस के लिए, आप उनको फिर आप कहेंगे कि साहब उनको कैरी करना चाहिए कि वो जीत सकते थे। अरे आपको लॉयल्टी चाहिए या जीत सकते थे चाहिए? अब कम से कम इलेक्शन हार गए, लेकिन इन लोगों को मैसेज मिल गया, ललित नागर का भी भविष्य खत्म, ममता जो वो है अपना, जो वो है क्या नाम है उनका, बल्लभगढ़ वाली, उनका भी भविष्य खत्म। अब ना कांग्रेस में जा सकती है ना बीजेपी में जा सकती हैं। ललित नागर इतने अच्छे नेता थे, इतना अच्छा भविष्य उनका था, एक इलेक्शन लड़ जाने देते किसी दूसरे आदमी को। तीन इलेक्शन आप लगातार लड़ चुके हैं, दो हार चुके हैं, एक जीत चुके हैं, तो आपके अलावा किसी को टिकट मिलने का अधिकार ही नहीं है कांग्रेस के अंदर। अरे मैं अगर कांग्रेसी होता और मैं निष्ठावान कांग्रेसी होता, आप टिकट दे ना दे मैं कांग्रेसी रहूँगा, मैं बीजेपी में हूँ तो बीजेपी में रहूँगा, टिकट से क्या लेना देना भाई। तो इसका मतलब ये देखिए, किसी के चरित्र पे बात करना और बेटियों के चरित्र के बारे में बात करना और सेना के एक अधिकारी की पत्नी के चरित्र के बारे में बात करना, ये मेरे लिए कतई नंदनीय है।
हम्म। नहीं, इसमें इसमें तो ये तो सर नीति की बात हो रही है, इसमें चरित्र की बात कहाँ से हुई? तो चरित्र की तो कोई बात हो नहीं रही।
ये भाई साहब, ये वेणुगोपाल साहब पे जिस प्रकार के आरोप लगाए हैं खुले आम सामाजिक मंचों पे, आप वेणुगोपाल साहब पे जिन पे आप ये किसी पे आरोप लगा दीजिए, Akhil Swami पे कल आप आरोप लगा दीजिए।
नहीं, ये ये इन आरोपों की तो खैर कोई उसमें कोई किसी का मुँह नहीं बंद कर सकता। और भाजपा का तो खैर अगर भाजपा के पर्सपेक्टिव में देखें तो वो तो उनको आरोप उठाना इनकी पुरानी आदत है, किस नेता पे नहीं उठा रहे हैं, तो उन पे तो चर्चा करना खैर बेकार है, उस पे चर्चा क्यों ही किया जाए।
अरे मैं भारतीय जनता, मैं पत्रकारों की बात कर रहा हूँ महाराज, मैं राम प्रकाश जी पत्रकारों की बात कर रहा हूँ, ये कर रहे हैं और खुलेआम कर रहे हैं और चरित्र हनन पुरुषों का नहीं कर रहे हैं, स्त्रियों का कर रहे हैं, बेटियों का कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। खैर हम लोग जरा अब इस टॉपिक को चेंज करते हैं, ये बहुत इस पे बहुत देर चर्चा हो गई।
नहीं अच्छा है, इसको चेंज कर दीजिए, अच्छा कर दीजिए।
<laughs> नहीं नहीं, दरअसल सर मैंने ये केवल इसलिए पूछा कि मेन स्ट्रीम मीडिया
नहीं मेरे को गुस्सा आ रहा है यार, देखो एक तो वो लड़की ब्राह्मण लड़की है, कुछ भी हो, मैं अंबेडकरवादी आदमी हूँ, लेकिन मेरे को ऐसा नहीं है कि मेरे घर की, मेरे समाज की किसी बेटी को उसके चरित्र पे कोई प्रश्न उठा दे, मेरे को सहन नहीं होता।
नहीं वो खैर नहीं, मेरा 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 जो सवाल था सर, नहीं मैंने मैंने किसी मैंने किसी उस रेफरेंस में ये सवाल ही आपसे नहीं किया था, मेरा तो सवाल ही इस
नहीं आपने नहीं किया था यार, जिसने, मेरे को पता है आपने नहीं किया था, जिसने बात कही थी मैं उसको चेतावनी देता हूं, इस तरह की बात हमारी घर की बे, बहू बेटियों के बारे में ना करें।
ये मैं सर ये चीज लोगों के लिए भी क्लियर करना चाहता था कि क्यों ईवीएम के साथ साथ संगठन पे बात अगर हो रही है तो वो क्यों जरूरी है, क्यों नहीं जरूरी है। दोनों पर्सपेक्टिव से मैंने आपसे समझने के लिए इस चीज को पूछा था। मुझे लगता है दर्शकों को ये चीजें क्लियर हो गई होंगी कि उस पर बात
नहीं नहीं, ये ये देखिए, जब पोलिंग हो, जब वोट सीट बटे, उसके पहले बोलिए।
हम्म।
ये काउंटिंग होने के बाद मत बोलिए, इसका मतलब आप पलटू मार रहे हैं।
तो सर कांग्रेस भी तो ईवीएम पे काउंटिंग के बाद ही बोल रही है ना, पहले क्यों नहीं बोला कि हम ईवीएम से चुनाव नहीं लड़ेंगे?
अरे यार ये ये बात की और नहीं नहीं ये बात की ऑर्गेनाइजेशनल मिस्टेक्स हैं, ब्लंडर्स हैं, कांग्रेस इलेक्शन इस वजह से हार रही है, ये बात बतानी है तो काउंटिंग के पहले बताइए।
हम्म। सर ये बात तो राहुल गांधी ने बोली है। सर ये बात तो राहुल गांधी ने बोली है।
हैं? अरे यार इलेक्शन के पहले किसी नहीं नहीं इलेक्शन काउंटिंग के पहले किसी ने नहीं बोली है।
खड़गे के आवाज से जो चलिए ठीक है।
ये ज्ञान सारा का सारा जो ये भगवान ने दिया है, ब्रह्म ज्ञान दिया है, इलेक्शन काउंटिंग के बाद दिया है।
आ, सर
अरे पहले बताओ ना यार अगर विशेषज्ञ हो तो।
नहीं नहीं मैं नहीं मैं मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि ये बात तो राहुल गांधी ने बोल दी है ना कि भाई पार्टी के नेताओं ने, स्थानीय नेताओं ने अपने
अरे यार ये काउंटिंग अरे ये काउंटिंग के बाद बोली है। मैं यही राहुल गांधी से भी कह रहा हूं, ये राम प्रकाश राय से भी बोल रहा हूं, ये अशोक वानखेड़े से भी बोल रहा हूं, ये मैं संजय कुमार से भी बोल रहा हूं, मैं यशवंत देशमुख से भी बोल रहा हूं, मैं प्रदीप गुप्ता से भी बोल रहा हूं।
नहीं नहीं नहीं, ये हम दूसरे को सलाह तो दे ही नहीं सकते सर, हम दूसरे को सलाह नहीं दे सकते, लेकिन एक चीज बहुत क्लियर है कि अगर राहुल गांधी जब खुद ये बात कह देंगे कि हमारी पार्टी के नेताओं ने पार्टी के हित से ऊपर अपने स्वार्थ को रखा, तो उसके बाद मीडिया अगर कहती है या कोई भी कहता है तो इसका कोई मत, इसका फिर कोई वो नहीं बचता है कि कांग्रेस का कोई नेता सामने आकर के खड़ा होकर के बात कहे।
काउंटिंग के पहले बोलिए जो बोलना है। मतलब हम राय नहीं दे सकते। अच्छा राम प्रकाश जी, हम राय नहीं दे सकते, हम राय नहीं दे सकते और पत्रकार जो है राहुल गांधी को राय दे सकते हैं।
हाँ।
हम क्यों नहीं दे सकते राय? हम भी दे सकते हैं, वो भी दे, हम भी दे।
सर राहुल राहुल गांधी उस सिस्टम का हिस्सा है।
काउंटिंग के बाद राहुल ने काउंटिंग के बाद ये सब कहा है, ये काउंटिंग।
चलिए हम लोग हम लोग जरा महाराष्ट्र की तरफ चलते हैं, हम लोग महाराष्ट्र की तरफ चलते हैं।
चलो चलो चलो,
अब हरियाणा का इलेक्शन हो गया, आज विजयदशमी के मौके पर जो मोहन भागवत साहब की जो शास्त्र पूजा है, उस शास्त्र पूजा पे जिस तरीके का उन्होंने बयान दिया है, उसमें वो बांग्लादेश की बात कर रहे हैं, पश्चिम बंगाल की बात कर रहे हैं, हिंदुओं की बात कर रहे हैं, हिंदुओं के एकजुट होने की बात कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने महाराष्ट्र में पालघर का जिक्र नहीं किया। महाराष्ट्र में इलेक्शन है, इन सारी चीजों का क्या इफेक्ट होगा, हरियाणा चुनाव का क्या इफेक्ट होगा। उधर दो और अहम चीजें हुई महाराष्ट्र में सर, जिनके बारे में बात कर लें। एक तो देसी गाय को वहां पर राष्ट्र वो कुछ क्या राज्य के लिए अहम घोषित कर दिया गया, राज्य माता क्या कुछ कर दिया गया है। और दूसरा उधर जो सोलह हजार रुपए बढ़ाए गए हैं मौलवी उसमें, तो क्या किस तरीके का समीकरण वहां पर साधने की कोशिश हो रही है महायुति की तरफ से?
नहीं नहीं ये छोड़िए, कोई महायुति क्या करेगी, महागाड़ी क्या करेगी। देखिए सीधी सी बात है, अभी जैसे हम लोग आपस में बात कर रहे थे हरियाणा के परिप्रेक्ष्य में, यही महाराष्ट्र में होगा। महाराष्ट्र में चुनाव के पहले सारे ज्ञानी महाज्ञानी लोग ये कहेंगे कि महाआघाड़ी जीत रही है, 80 परसेंट सीटें आ रही हैं, एग्जिट पोल में भी बताएगा, रणनीति की बड़ाई भी करेगा और उद्धव ठाकरे की बड़ाई भी करेगा। और इलेक्शन के बाद दो घंटे के लिए पोलिंग जो काउंटिंग है वो स्लो कर दी जाएगी, 100 परसेंट चार्ज बैटरी मिलेंगी और उसके बाद महायुति जीत जाएगी और आप कहेंगे कि साहब वो महागाड़ी ने ये नहीं किया वो नहीं किया, और उसके बाद महायुति की सरकार वहां बन जाएगी। देखिए सरकार तो महायुति की बनेगी, क्योंकि जिस प्रकार से मेरा विचार यह है स्पष्ट, एग्जिट पोल में और सारे सेफोलॉजिस्ट और सारे पत्रकार जब कह रहे थे कि कांग्रेस जीत रही है और अचानक दो घंटे के बाद पूरा का पूरा सिनेरियो चेंज होता है, बैलेट पेपर्स में कांग्रेस जीतती है और ईवीएम से बीजेपी जीतती है, बिल्कुल ईवीएम रिप्लेस हुई है, ये मेरा संशय है, इसकी जाँच होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि आप इमाम्स की आपने सैलरी अट्ठारह हज़ार कर दी, तीन गुनी कर दी महाराष्ट्र के अंदर। पहले तो हिंदुओं के दिमाग में मुसलमानों के प्रति घृणा आपने पैदा की, अब जो है आप हिंदू तो हो गए पागल, जो भी मतलब पागल होने योग्य थे, हम तो नहीं हुए पागल, जो बिल्कुल मति भ्रम वाले थे वो तो मुसलमानों के प्रति इतना ज़्यादा घृणा उनके अंदर भर गई कि वो चाहे दाल डेढ़ सौ रुपए की हो जाए, चाहे तेल छह सौ रुपए का हो जाए, पेट्रोल कुछ हो जाए, वो तो वोट देंगे बीजेपी को। अब जाके जो इमाम है मुसलमानों के, जिनके खिलाफ मदरसों के खिलाफ सारा षड्यंत्र चलाया था, उन्हीं की सैलरी तीन गुनी कर दी। इसका मतलब आपको किसी से घृणा नहीं है, आपको केवल इलेक्शन जीतना है। लेकिन ये सब बहाने हैं, बाद में बताया जाएगा क्योंकि इमामों की सैलरी बढ़ा दी गई, क्योंकि वो रेवड़ी बांटी गई। अरे यार, हरियाणा के अंदर सारे के सारे जो पत्रकार वहाँ जा रहे थे, पूरी की पूरी भीड़ कह रही थी कि कांग्रेस को सीट मिल रही है। गांवों के अंदर बीजेपी वाले नहीं घुस पा रहे थे। सेफोलॉजिस्ट कह रहे थे कांग्रेस जीत रही है, अब सब बता रहे हैं इस वजह से कांग्रेस हार गई। वही महायुति को जीतने के बाद बताएँगे कि महागाड़ी के अंदर ये कमी थी, वो कमी थी। अरे जो बताना है पहले बता दो यार, तुम ये श्रोता दर्शकों को मूर्ख मत बनाओ।
नहीं अखिल सर, फिर एक चीज मुझे बताएँ, अगर पहले बता दें बाद में बता दें वो चीजें अपनी जगह पे हैं, लेकिन अगर ईवीएम को लेके इतना बड़ा सवाल है तो फिर कांग्रेस हो या पूरा विपक्ष, क्या वो पहले से स्वीकार कर रहे हैं कि अब हम आगे किसी राज्य में सरकार नहीं बना पाएँगे? वो दावा नहीं करेंगे कि हम किसी राज्य में सरकार बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं?
मेरे हिसाब से अगर मैं राहुल गांधी की जगह होता या उनका एडवाइजर होता, या तो अहिंसात्मक गांधीवादी आंदोलन के लिए सड़क पे लाखों लोग उतरे, हाथ में मोमबत्ती लेके, मुँह में पट्टी बाँध के, बिल्कुल उसी प्रकार का आंदोलन जैसे किसानों ने किया था, या तो वो करें, या चुनाव कराने की कोई आवश्यकता नहीं है, बीजेपी को सरकार बनाने दें।
हाँ।
ये बिल्कुल चुनाव निष्पक्ष नहीं है, चुनाव आयोग की विश्वसनीयता पे कोई भरोसा किसी को नहीं है, देश के 80 परसेंट लोगों को भरोसा नहीं है। बाद में किसी को दोष देना, अगर मैं अच्छा पत्रकार हूँ या सेफोलॉजिस्ट हूँ, मैं इलेक्शन पोलिंग के पहले बता दूँगा कांग्रेस में ये ये ऑर्गेनाइजेशनल वीकनेस है, ये लोग आपस में लड़ रहे हैं, इसलिए कांग्रेस नहीं जीतेगी। मैं पहले हरियाणा में बता देता कि बल्लभगढ़ के अंदर ये गड़बड़ हुआ है, तिगांव के अंदर ये गड़बड़ हुआ है, आम आदमी पार्टी को पहले तो कह रहे थे आम आदमी पार्टी से समझौते की आवश्यकता नहीं है। अच्छा, आम आदमी पार्टी को 1.75 परसेंट वोट मिला, कहीं उसकी जमानत नहीं बची।
तो इसका माने आम आदमी पार्टी को एक भी सीट अगर कांग्रेस दे रही थी तो उनके लिए सफिशिएंट होनी चाहिए थी। लेकिन अब आम आदमी पार्टी अगर कांग्रेस को सात आठ सीटें हरा देती है तो ये दोष आम आदमी पार्टी का नहीं है, ये दोष कांग्रेस का है, क्योंकि उन्हें दो तीन सीटें और पाँच सीटें आम आदमी पार्टी को दे देनी चाहिए थी। अरे यार, जिसको 1.75 परसेंट वोट मिला है, अच्छा फिर दे देते तो कहते यार 1.75 परसेंट वोट वाले को आपने पाँच सीटें क्यों दी, आपकी स्ट्रेटेजी ब्लंडर है। यार जो ब्लंडर बताना है पहले बताओ यार, बाद में ज्ञान मत बताओ।
लेकिन ठीक है, हरियाणा चलिए ठीक है, जम्मू कश्मीर में क्या हुआ था? क्यों जम्मू कश्मीर में छह सीटें जीत पाई?
क्या हुआ था फिर क्या हुआ बताइए? जम्मू के अंदर सारी की सारी सीटें बीजेपी को मिली हैं, जहाँ हिंदू डोमिनेशन है वहाँ बीजेपी को मिली है।
हम्म। तो वो तो उन्होंने परिसीमन इसीलिए किया था, परिसीमन इसीलिए किया था।
जहां अरे यार तो अरे यार वाह कमाल है, आप हिंदू हैं कि मुसलमान हैं?
नहीं, हिंदू मुसलमान की बात कहाँ आ गई सर इसमें?
अरे यार फिर वही बात, अरे यार सीधी सी बात है, जहाँ मुसलमान डोमिनेशन है, 95 परसेंट पॉपुलेशन मुसलमान है, वहाँ बीजेपी को जिता देंगे तो पूरा इंटरनेशनल मीडिया टूट पड़ेगा। अरे यार हाँ। सबको पता है कि रशीद, इंजीनियर रशीद के माध्यम से कोशिश की गई, जमायते इस्लामी के माध्यम से कोशिश की गई वहाँ पे एनसी को कमजोर करने की। वहाँ की जनता जिसने फारूक ये उमर अब्दुल्ला को दो लाख वोट से इंजीनियर रशीद को हराया था, वहाँ पे विधानसभा में जमायते इस्लामी भी खत्म हो गई, और क्योंकि वहाँ की जनता समझ गई है बीजेपी की टैक्टिक्स है, और सारे लोगों ने जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस को वोट दे दिया, इसलिए वहाँ गवर्नमेंट बन गई। अगर वहाँ पे अब इंजीनियर रशीद की चाल चल गई होती, जो प्यादा था भारतीय जनता पार्टी का, तो आज वहाँ भी बीजेपी की सरकार होती, जैसे पिछली बार पीडीपी की सरकार इन्होंने बना ली थी। तो असली मुद्दा यह है कि देखिए करेंगे वो सब कुछ, लेकिन मैं ये केवल मेरा निवेदन रामप्रकाश जी समझिए, अगर कोई आदमी विशेषज्ञ है तो विशेषज्ञता अपनी दिखाइए पोलिंग के पहले, काउंटिंग के पहले, एग्जिट पोल पे। एक एग्जिट पोल बता दीजिए, एक एग्जिट पोल बता दीजिए जिसने कहा कि कांग्रेस हरियाणा में हार रही है। अब ये कहेंगे 80 परसेंट सीटें महाअघाड़ी जीत रही है, उसके बाद जब महायुति 80 परसेंट सीट जीत जाएगी तो कहेंगे इस कारण से महाअघाड़ी हार गई। अरे यार पहले बताओ ना, बाद में क्यों बताते हो?
हम्म। नहीं सर, आप तो खैर मतलब अब इस हिसाब से देखें तो मैं ये समझना चाहता हूँ, सब अपने समझने के दृष्टिकोण से पूछ रहा हूँ। मैं फिर कह रहा हूँ, मैं ये मानता हूँ या जिस तरीके के जो आरोप लग रहे हैं मैं उन आरोपों को खारिज नहीं कर सकता हूँ। मैं ये मानता हूँ कि ईवीएम में खेल हो सकता है, ईवीएम चार्ज मिली है, ये सवाल है, इस इन सवालों पर सरकार को, चुनाव आयोग को जवाब देना चाहिए। चुनाव आयोग को सामने आकर के बताना चाहिए कि क्यों निन्यानवे फीसदी ईवीएम जो है वो चार्ज कैसे रह गई थी और क्यों उन मशीनों में कांग्रेस पार्टी पिछड़ गई, भाजपा बढ़ी आगे, क्यों उनको बढ़त मिली, क्यों जो सीटें कम चार्ज, जो मशीनें कम चार्ज थी उसमें कांग्रेस को बढ़त मिली।
क्यों बैलेट पेपर की गिनती के समय पर चौहत्तर सीटें कांग्रेस को मिलती है, सोलह सीटें भाजपा को मिलती हैं, लेकिन क्यों ईवीएम खुलने के बाद आंकड़े इस तरीके के बदल जाते हैं? ये सारे सवाल हैं और बड़े सवाल हैं, इंपॉर्टेंट सवाल हैं। चुनाव आयोग को इस पर जवाब देना चाहिए। अगर चुनाव आयोग जवाब नहीं देता है, सुप्रीम कोर्ट को संज्ञान लेना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को कार्रवाई करनी चाहिए। ये भी ना हो पार्टियाँ सुप्रीम कोर्ट जाएँ, जो है याचिकाएँ लगाएँ, चुनाव के, के ऊपर जो भी कार्रवाई हो सकती है वो उस पर कार्रवाई करवाएँ, यथासंभव सारी चीजें। इन सबके बीच में एक चीज समझना चाहता हूं सर, परीक्षा का परिणाम पहले घोषित कैसे हो जाता है? परीक्षा का परिणाम पहले कैसे घोषित कर दिया जाए, या फिर छात्र में जो कमियां हैं परीक्षा की तैयारी के दौरान क्या छात्र की कमियां गिनवाई जाती हैं कि हाँ भाई तुम्हारे अंदर ये ये कमियां हैं? भाई साल भर तो हमने कमी बता दी, लेकिन जब परीक्षा घोषित हो गई और प्रिपरेशन लीव हो गई तो उस प्रिपरेशन लीव के दौरान क्या छात्र की कमियां बताई जाती हैं या फिर मोटिवेट किया जाता है?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। जो शुभचिंतक होता है वो निंदा करता है। अगर मेरा बेटा, यार भगवान की कृपा से मेरा बेटा मुझसे सौ गुना ज़्यादा बुद्धिमान है और बहुत प्रबुद्ध बालक है और बड़ा संस्कारी और सनातनी बालक है, लेकिन अगर मेरे बेटे में गलती है, अगर उसमें कमियाँ हैं, अगर उसकी प्रिपरेशन गलत डायरेक्शन में है, पिता के रूप में, शिक्षक के रूप में मेरा कर्तव्य है दो थप्पड़ लगाऊँगी, ये गलत डायरेक्शन में जा रहा हो बेटा, बाद में मत कहना।
हम्म। हम्म।
पहले उसका मोटिवेशन करूँगा, वो सिगरेट पिएगा, शराब पिएगा, पढ़ेगा नहीं, मैं उसको मोटिवेट करूँगा।
हम्म।
और उसके बाद जब वो फेल हो जाएगा तो मैं कहूँगा यार तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था, क्योंकि पहले मैं बता नहीं सकता था क्योंकि मुझे तुम्हें मोटिवेट करना था। अरे यार मोटिवेट,
नहीं नहीं अखिल सर, अखिल सर मेरा सवाल दूसरा था, मैंने ये नहीं कहा, मैंने ये कहा कि पूरे साल आपने उनको कमियाँ बताई, जब स्कूल में प्रिपरेशन लीव हो गई तो उसके बाद आप उनको मोटिवेट करेंगे कि हाँ भाई तुम और अच्छे से तैयारी करो और अच्छे से तैयारी करो, या फिर उसकी वो कमियाँ जो आप साल भर बता रहे थे वो फिर दोबारा बताने लग जाएँगे परीक्षा के एक दिन पहले, चार दिन पहले।
अरे राम प्रकाश जी, अगर प्रिपरेशन लीव में वो मेहनत नहीं करेगा तो मैं उसे दो थप्पड़ भी लगाऊँगा। अगर वो मेहनत करेगा, सही डायरेक्शन में होऊँगा और मैं कहूँगा वास्तविकता में, अरे मैं किसी आदमी को यार जो डायरेक्शन में नहीं चल रहा है उसको मोटिवेट क्यों करूँगा? अगर मैं उसका शुभचिंतक हूँ, मेरे बार मैं एक एक मिनट का टाइम दीजिए, मैं बता देता हूँ। मैं यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर था, मैं प्रॉक्टर था, चीफ प्रॉक्टर, मैं बच्चों को दंड देता था, कभी यहाँ सस्पेंड किया, वहाँ फाइन लगाया। तो एक बार क्या हुआ, ढाई सौ तीन सौ बच्चे एक हॉल में बैठे हुए थे, मैं अकेला था मंच पे। अच्छा मैं उनको बता रहा था तो एक बच्चा उठा के सर माफ कीजिए एक प्रश्न पूछे आपसे। मैंने कहा पूछो। कहने लगा साहब ये जो हम पे आप आठ आठ हजार रुपए के फाइन लगाते हैं और सस्पेंड कर देते हैं, अगर आपका बेटा हमारे स्थान पे होता तो आप क्या करते? बताऊँ मैंने क्या जवाब दिया था? मैंने कहा यार देखो, बगल के यूनिवर्सिटी या कॉलेज का बच्चा अगर शराब पीते मिलेगा मैं टोकूँगा नहीं, कुछ नहीं बोलूँगा। मेरे कॉलेज का बच्चा गुंडाई करते मिलेगा दो थप्पड़ लगाऊँगा, और मेरा बेटा अगर मिलेगा इतने थप्पड़ लगाऊँगा कि गिनना भूल जाएगा वो।
Because I am well wisher if I am a well wisher of democracy and secularism in this country ये मेरा गलत डायरेक्शन में आदमी जब चल रहा है उस समय उसे आगाह करूँगा।
hmm.
अरे बाद में तो यार कोई भी बुद्धिमान आदमी उसको क्रिटिसाइज कर सकता है।
सर यही तो मैं कहना चाह रहा था। सर यही तो मैं भी कहना चाह रहा था। महाराज मध्य प्रदेश का इलेक्शन हुआ, छत्तीसगढ़ का इलेक्शन हुआ, राजस्थान का इलेक्शन हुआ, क्या उसके बाद इलेक्शन हार जाने के बाद क्या इस पर हमारी और आपकी बात नहीं हुई? क्या हम सारे लोगों की, मतलब हमारी और आपकी इन द सेंस की सारे लोगों की, जो भी मेन सोशल मीडिया पे जितने भी लोग हैं बात करने वाले या जो भी अपनी बात कहते हैं, क्या वो सारे लोगों ने ये बात नहीं की कि कमलनाथ के उस पर चुनाव इस तरीके से हारी, वहां पर किस तरीके से क्या क्या कमियां कहां पर रही, तो, तो क्या
मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा। एक वीडियो निकाल दीजिए जिसमें मैंने छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में कहा हो। देखिए सीधी सी बात यह है, मैं ना मध्य प्रदेश गया ना मैं छत्तीसगढ़ गया, मैं ना हरियाणा में घूमा।
हाँ। हाँ।
लेकिन अगर योगेंद्र यादव जैसा आदमी जो सेफोलॉजिस्ट खानदानी है और उसके बाद वो और संजय कुमार सीएसडीएस के, प्रदीप गुप्ता एक्सिस इंडिया के, यशवंत देशमुख ये सी वोटर वाले, ये सारे के सारे जो प्रोफेशनल और ये एग्जिट पोल करते हैं, एग्जिट पोल वोट देते हुए निकलते हुए आदमी से, और ये साइंटिफिक है।
हाँ। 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 हाँ।
अगर उसके अंदर वो बोल रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में एक भी पोलस्टर नहीं बोल रहा है कि कांग्रेस हारेगी और कांग्रेस हारती है, इसका माने हेरा फेरी का मामला है।
हम्म। हम्म।
फिर मैं कमलनाथ को ये क्यों दोष दूंगा, फिर दोष क्यों दूंगा?
नहीं वो तो ठीक है, नहीं नहीं सर, मेरा सब हम उस पर तो जा ही नहीं रहे हैं, सवाल ही यही है। हम तो, हम, मैंने तो पहले ही भी ये बात कही कि ये सारे जो सवाल हैं वो अपनी जगह पर बने हुए हैं, उसका जवाब देना चाहिए जो संस्थाएं हैं हमारी।
अरे मैं क्रिटिसाइज क्यों करूं यार?
लेकिन संस्थाएं तो खैर आज जी
अरे यार मुझे जब तक ये नहीं बताया जाएगा कि एक घंटे के अंदर ढाई सौ वोट कैसे पड़े, पड़ ही नहीं सकते।
हम्म, हम्म।
जब चुनाव आयोग ये कह रहा रात को नौ बजे की इतने वोट पड़े और बारह बजे जो उसकी वेबसाइट पे आता है उसके हिसाब से पच्चीस लाख वोट बढ़ गए, ये ये कैसे होता है भाई?
चलिए ठीक है। अब आने वाले, आने वाले जो स्टेट इलेक्शंस हैं,
अच्छा फॉर्म जब ये जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फॉर्म 16 होता है, फॉर्म 16 सी होता है, उसको अपलोड कर दीजिए वेबसाइट पे, अपलोड करने से मना कर दिया। अरे चलिए आज ही फॉर्म 16, अब आप कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट जाएं, अरे सुप्रीम कोर्ट चार साल लगाएगा डेट लगाने में, और जब तक उसकी डेट लगेगी जैसे महाराष्ट्र में हुआ तब तक नया इलेक्शन आ जाएगा।
हम्म। हम्म। तो फिर अब आगे फिर आगे सर आगे स्टेट्स में जो इलेक्शंस हैं उसको लेके क्या करना चाहिए इन सियासी दलों को, क्या लोग क्या करें?
अरे बता तो रहा हूं महाराज, अरे राम प्रकाश जी, या तो जनता के दरबार में जाइए, कोई सुप्रीम कोर्ट नहीं, कोई चुनाव आयोग नहीं, या तो जनता के दरबार में जाइए।
हम्म। हम्म।
जनता को भी हमसे शिकायत है, जनता भी राम प्रकाश जी आपसे भी प्रश्न पूछ रही है, मुझसे भी प्रश्न पूछ रही है। बड़ा ज्ञान बघारते थे पैनल में आके the public India में, कांग्रेस जीत रही है, क्लीन वेव है, हवा चल रही है, सुनामी चल रही है, और हार गई।
हम्म। हम्म।
अरे यार हम ये, मैं तो तब कह रहा था ना जब एक भी पोलिस्टर, एक भी यूट्यूब चैनल वाला नहीं कह रहा था कि कांग्रेस हार रही है।
नहीं ठीक है, वो आगे, अब आगे वाला, आगे वाले का रास्ता बताइए कि जनता क्या करे। भाई जनता तो वोट देने गई थी, मान लीजिए कि कांग्रेस को जनता ने वोट दिया।
जनता को, राहुल गांधी को, अखिलेश यादव को, तेजस्वी यादव को, उद्धव ठाकरे को, शरद पवार को, स्टालिन को, डी शिवकुमार को, सीतारमैया को, महाराष्ट्र इलेक्शन को छोड़ दीजिए।
हम्म।
गांधीवादी तरीके से अहिंसात्मक रूप से लाखों की संख्या में सड़क पे उतरिए, हाथ जोड़ के बैठ जाइए।
हम्म।
महाराज, हमें चुनाव आयोग पे भरोसा नहीं है।
अच्छा, ठीक है। अब ये बताएँ सर, अब अगर ये सारे लोग ये काम नहीं करते हैं तो क्या उन पे सवाल नहीं उठाया जाएगा?
नहीं, या मेरी बात वो माने ज़रूरी थोड़ी है, वो राजनीतिज्ञ है, they know me better than me, this is my suggestion.
तो फिर तो तो फिर तो फिर इसमें सेफोलॉजिस्ट क्या करेंगे अगर जब वो अपना काम करेंगे?
अरे यार कमाल है यार, अरे राम प्रकाश जी आप मेरी बात नहीं समझ रहे हैं। अरे यार मैं अगर स्टूडेंट, अरे सुनिए सुनिए, अगर मेरा एक स्टूडेंट है जिसको मैं कहता रहा एग्ज़ाम के पहले एक दिन पहले तक, you are brilliant, you are extremely good, whatever questions I am asking you know everything.
सर हम्म। हम्म।
अब ये टीचर कह रहा है एक स्टूडेंट से, अच्छा उसके बाद मैं कहूँ यार तुम तो पढ़ते नहीं थे यार, देखो तुम्हें ये करना, अरे यार वो कहेगा सर कल तक तो आप कह रहे थे कि मैं बहुत अच्छा पढ़ता था।
हम्म। हम्म।
अच्छा जिस लड़के को आप कह रहे थे कि वो फेल हो जाएगा, वो पास नहीं होगा, वो बच्चा जो है टॉप कर गया।
हम्म।
तो मैं कहूँगा यार पहले कैसे बताता?
अब सर <laughs> टीचर ने कहा कि बच्चा बहुत अच्छा है, बच्चा परीक्षा में जाके कॉपी खाली छोड़ आएगा तो पास थोड़े ना हो जाएगा, वो तो बात एक अलग हो गई।
अरे यार ये नहीं नहीं Ram Prakash ji, you are you are not you are not your your statement is not justified, your statement is not justified.
खैर चलिए, ठीक है, ठीक है। अभी अभी सर महाराष्ट्र महाराष्ट्र की सियासत पर एक बार हम एक सवाल और ले लें, फिर हम खत्म करेंगे इसको। सर महाराष्ट्र की जो वर्तमान सियासत है, महाविकास अघाड़ी हो या महायुति की, जैसा आपने एक चीज तो क्लियर कर दिया कि भाई स्थिति ऐसी है तो क्या कुछ होने जा रहा है कि सरकार महायुति अपनी बना रही है, ठीक है, लेकिन सीटों के बंटवारे को लेकर प्रफुल्ल पटेल साहब का बयान आया कि भाई दो सौ तिरपन सीटों पे बात उनकी फाइनल हो गई है, बाकी ये सब महाविकास अघाड़ी में पहले आरोप प्रत्यारोप हुए, फिर उद्धव ठाकरे जो है इंडिया गठबंधन के साथ फिलहाल खड़े दिखाई दे रहे हैं, ये एक पॉजिटिव संदेश है। इन सारी चीजों का अगर बतौर इंडिया गठबंधन अगर ये एकजुटता का मैसेज देने में महाराष्ट्र में ये कामयाब होते हैं तो उसका इफेक्ट इलेक्शंस पे कुछ दिखेगा?
कुछ नहीं दिखेगा, कुछ नहीं दिखेगा।
अच्छा।
150 सीटें बीजेपी लड़ेगी, अगर 50 सीटें मान लीजिए लड़ती है अजीत पवार की, कितनी हो गई 200, और 80-88 सीटें लड़ती है एकनाथ शिंदे मान लीजिए, उसमें ईवीएम के माध्यम से ईवीएम के माध्यम से 150 में 130 सीटें जीतेंगे बीजेपी, 15 सीटें जीतेंगे एकनाथ शिंदे और 10 सीटें जीतेंगे अजीत पवार।
हाँ। एक मैसेज।
अजीत पवार और एकनाथ शिंदे उसी प्रकार से सिनेरियो से गायब हो जाएँगे जैसे बीजेडी उड़ीसा में गायब हो गई, बीआरएस तेलंगाना में गायब हो गई, जैसे अकाली दल जो है पंजाब में गायब हो गई और हरियाणा के अंदर इंडियन नेशनल लोक दल गायब हो गई, ये भी गायब हो जाएँगे। अगले चुनाव तक आपको जेडीयू दिखाई नहीं पड़ेगी।
चलिए।
अरे यार देखिए, मैं आज को आज लिख के दे रहा हूं, महायुति की सरकार बनेगी क्योंकि इलेक्शन फेयर नहीं होगा, इलेक्शन फेयर नहीं होगा, इसीलिए महाराष्ट्र की सरकार छीनी गई थी कि जिससे एडमिनिस्ट्रेशन हमारे साथ आ जाए।
ठीक है। हम्म। हम्म।
आप सारे सीसीटीवी निकलवा लीजिए, काउंटिंग जब हॉल के थे वहाँ लाइट गई थी क्या?
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जो पोलिंग बूथ थी उसके अंदर 250 वोट एक घंटे में डलवा के दिखा दीजिए राम प्रकाश जी, मैं मान जाऊँ।
चलिए, अब महायुति की सरकार बनना अखिल सर के हिसाब से फिक्स हो गया है महाराष्ट्र में।
नहीं बेईमान, देखिए नहीं नहीं, ना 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 ना, अगर ईमानदारी से इलेक्शन हो, अगर आज भी हरियाणा के अंदर दोबारा इलेक्शन करा के देख लीजिए बैलेट पेपर से, आज भी बैलेट पेपर से इलेक्शन करा दीजिए,
और नहीं भाई, यही तो मैं बोलने जा रहा था सर, यही तो मैं कह रहा था कि अखिल सर के हिसाब से महायुति की सरकार बनने जा रही है। अगर चुनाव इसी इसी तरीके की मशीनरी के साथ हुआ, इसी तरीके के सिस्टम के साथ हुआ, यही तो मैं भी कह रहा था सर।
लेकिन ईमानदारी से होगा, महाआघाड़ी की सरकार बनेगी हरियाणा के हाँ। अंदर, और आम आदमी पार्टी में नहीं जीतेगी दिल्ली के अंदर, ये भी लिख के ले लीजिए आज।
सर अगर एक परसेंट भी, अगर एक परसेंट भी बेईमानी संभव है, मशीनरीज के साथ छेड़छाड़ संभव है, लूट होती है वोटर्स की, तो मुझे लगता है कि 10 साल केंद्र में सत्ता चलाने के बाद अगर आज भी ईमानदारी की कोई आस कर ले जाए तो फिर अब आगे क्या ही कहा जाए, छोड़िए। फिर उससे ईमानदारी की आस अब क्या ऐसी संस्थाओं से करना उचित है जो संस्थाएँ इस तरीके से कर रही हैं, जो संस्थाएँ जवाब नहीं देना चाहती हैं हमारे आपके और आ, समूचे विपक्ष के पूछे गए सवालों का जवाब नहीं दे पाती हैं संस्थाएँ, या देना नहीं चाहती हैं, देने नहीं दिया जाता है।
अब आप सही बात बोल रहे हैं, now you are on the right track.
बात मैं पहले भी सही बोल रहा था, बात मैं पहले भी सही बोल रहा था, बात मैं पहले भी सही बोलता ही आया हूँ शायद सर, इसीलिए मुझे लगता है कि आप मुझे अपना समय भी देते हैं, नहीं तो अपना समय भी नहीं देते आप।
अरे आप मेरे स्टूडेंट है भाई, मैं आपका टीचर समान हूँ, आप मेरे बेटे समान है या टीचर समान, स्टूडेंट समान है, तो मैं आपको डांट भी लेता हूँ, बुरा मत मानिएगा।
खैर नहीं नहीं, अरे सर बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ आज की इस चर्चा के लिए, ये बातचीत करने के लिए, क्योंकि दर्शकों के लिए ये जरूरी है कि ये डिफरेंस को समझा जाए। बातचीत होना चाहिए, बातचीत हर पर्सपेक्टिव पे होना चाहिए, तभी शायद मुझे लगता है कमियाँ भी दूर की जा सकती हैं। Thank you so much sir.